आज जिस WordPress के सुपर हीरो से हम आपको मिलवाएंगे, उन्होंने इंटरनेट की दुनिया में एक तहलका मचा दी। एक नहीं, काफ़ी तहलके मचा दिए उन्होंने। और हम आपको उनसे मिलवाने जा रहे हैं ताकि आप उनसे सीख सकें कि कैसे WordPress यूज़ करके उन्होंने अपनी ज़िंदगी बदल दी। WordPress क्या है? WordPress is just a tool, it's an opportunity to change your life. और WordPress के सुपर हीरोज कौन है? WordPress के super heroes are people who have changed their life और they have changed the life of people around them, या उन्होंने सोसाइटी को किसी तरह से बेनिफिट पहुंचाया। ये वो लोग हैं जिन्होंने WordPress को सिर्फ एक टूल की तरह नहीं यूज किया, they used WordPress to change humanity and society in small but great ways. और हमारा मकसद आपको इन सुपर हीरो से मिलवाने का है ताकि आप इनसे सीख सकें। Learning happens when both parties think. Both parties से मुराद है कि हम जो आपको सिखा रहे हैं, but at the same time you, our audience, our viewers, our listeners, our learners, जो कि हमारे साथ एक कनेक्टेड वे में सीख रहे हैं। सो, आज जिस शख्सियत से मैं आपको मिलवाने जा रहा हूं, not only did he sell a website online for more than $100,000, but he started a website जो कि गवर्नमेंट को चेक में रखती है। This is a powerful guy that I am talking about. I would uh, like to welcome, and I am very pleased to welcome a very old friend for this segment, Salman Saeed.
अस्सलाम वालेकुम Saad, thank you so much for inviting.
अस्सलाम वालेकुम। सलमान, हमारी ऑडियंस उतावली हुई जा रही है। They really want to know कि आपने ऐसा क्या किया जिसकी वजह से आपने लोगों की जिंदगी बदल दी। But before you answer that, I want you to take some time and reflect on your story, because our stories make us humans. ये हमारी स्टोरीज की वजह से, हमारी कहानियों की वजह से है कि आज हम एज ह्यूमंस एग्जिस्ट करते हैं। सो, वहाँ पे जो लोग बैठे देख रहे हैं वो चाहते हैं कि एक दिन उनकी कहानी लोगों को इंस्पायर करे और लोगों की ज़िंदगी को बदले। तो आपसे मैं जानना चाह रहा हूँ कि आपकी कहानी क्या है, कैसे आपकी कहानी ने आपकी ज़िंदगी और बाकी लोगों की ज़िंदगी को बदला।
Thank you for asking the question Saad. मुझे थोड़ा शक था कि आप सवाल पूछेंगे। तो मैंने आने से पहले थोड़ा रिसर्च किया कि जो हमारी ऑडियंस है, जिसको हम इस कहानी सुनाएंगे, वो कौन सी ऑडियंस है। एंड मैंने काफ़ी रिलेट किया उन लोगों से। ये ऑडियंस वही ऑडियंस है जो मैं एक दिन था। मुझे इंग्लिश तक नहीं आती थी। वेबसाइट बनाना तो बहुत दूर की बात है। वेबसाइट को बनाने के लिए वो कोडिंग लैंग्वेज समझना तो बहुत दूर की बात है। एंड इसलिए मैं समझता हूँ कि मेरी स्टोरी से बहुत लोग रिलेट करते हैं, बहुत इंस्पायर होते हैं, क्योंकि मैं अपने उस कंफर्ट जोन से बाहर निकल के मैंने ज़िंदगी के साथ एक्सपेरिमेंट्स किए, जिसकी वजह से मैं आज वहाँ खड़ा हूँ, जिसकी वजह से मुझे आपने यहाँ इनवाइट किया और मुझे सुपर हीरो का एक ख़िताब दिया। तो आ, मेरी स्टोरी स्टार्ट होती है 2010 में जब आ, मैंने एक वेबसाइट बनाई थी Salman Saeed something dot WordPress dot com पर जहाँ मैं शायरी लिखता था। मुझे शायरी का बहुत शौक़ था। लेकिन फिर मुझे पता चला कि एक लड़का है जो online पैसे कमाता है और वो और कोई नहीं बट आप खुद हैं। तो मेरी इंस्पिरेशन साद भाई थे जिनको देख के मैंने कहा अच्छा online पैसे कमाए जा सकते हैं। एंड जो प्लेटफॉर्म ये यूज़ कर रहे थे वो WordPress था। तो मैंने फिर WordPress को एक्सप्लोर किया लेकिन मुझे कोडिंग नहीं आती थी। मैं एक अकाउंटेंसी का ग्रेजुएट हूँ, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ। मैंने आज तक ना कंप्यूटर साइंस पढ़ा है, ना मैंने कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी है। तो मैंने WordPress को एक्सप्लोर करना शुरू किया कि वो मेरे लिए तो बहुत मुश्किल होगा। लेकिन बाद में मुझे जानने को मिला कि नहीं, कोई भी लड़का जो फेसबुक यूज़ कर सकता है, ट्विटर यूज़ कर सकता है, व्हाट्सएप यूज़ कर सकता है, वो WordPress पे अपना वेंचर बना सकता है। वेबसाइट तो बहुत छोटी बात है। And that's when I started my own website called Technileaks dot com, क्योंकि आपका वेबसाइट भी टेक्नोलॉजी पे बेस्ड था। द स्टोरी वेंट ऑन और मुझे पता लगा कि मेरा शौक़ ज़्यादा फ़ोटोग्राफी से है, तो मैंने फ़ोटोग्राफी की वेबसाइट बनाई। एंड uh, उसके बाद मुझे पता लगा कि बहुत सारी ट्रैफिक आपके वेबसाइट पर सोशल मीडिया से आती है, जहाँ पिक्चर्स का कंटेंट काफ़ी अच्छा काम करता है। तो पिक्चर्स का कंटेंट पे मैंने देखा कि फ़नी मीम्स काफ़ी मशहूर जा रहे थे। एंड जो आपने जिस वेबसाइट का नाम लिया वो वेबसाइट का नाम, वो वेबसाइट थी गैगिज़म, जो हमने बनाई थी, जिसमें हम लोग फ़नी पिक्चर्स पोस्ट करते थे, जिस पर ट्रैफिक काफ़ी आती थी सोशल मीडिया से। तो आप वो लड़का जिसको इंग्लिश भी नहीं आती थी, जिसने छः महीने लगा के हंड्रेड डॉलर बनाए थे एक टेक्नोलॉजी की वेबसाइट में, लेकिन बाद में मैंने सीखा कि जिस चीज़ में तुम्हारा शौक़ हो उसको ज़्यादा अच्छा तरीके से आप आ, कर सकते हैं, उसमें क्वालिटी वर्क पुट इन कर सकते हैं। तो जो मेरी गैगिज़म वेबसाइट थी, वहाँ कहाँ छः महीने में हंड्रेड डॉलर और कहाँ एक महीने में थर्टीन थाउजेंड डॉलर। और वही वेबसाइट फिर मैंने about eighty five thousand dollar की बेची थी।
वाओ।
तो पंजाब हुकूमत ने हमें अवार्ड दिया था इनोवेशन हीरो ऑफ Pakistan का। एंड फिर वो सारा पैसा
और इनको ज़रा बताएं भी कि एटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स आजकल के ज़माने में कितने पैसे होते हैं।
एक करोड़ से ऊपर बनते हैं, बाईस साल की उम्र में वो बहुत बड़ी बात थी।
एक करोड़ से ऊपर। वाओ।
तो आ, वही माँ बाप जो थोड़े से कतराते थे कि आप लैपटॉप पे क्या कर रहे हैं, जो शायद हमारी ऑडियंस को आज कहते होंगे उनके पेरेंट्स, वो बाद में खुश थे कि online media is also a very reliable source of earning. तो खैर मैं फिर वो सारा पैसा दुबई ले गया था। मैंने वहाँ पे एक कंपनी खोली थी।
जहाँ इंटरेस्टिंग बात यह है कि हम लोग स्पेशलाइज थे WordPress पे वेबसाइट्स बनाने में। तो कोई भी अगर आके हमें अपनी कंपनी की वेबसाइट बनाने को बोलता था, हम सम हाउ फिगर आउट कर लेते थे कि वही चीज़ WordPress पे बन सकती है। हमें कोई ज़रूरत नहीं कोई एक्सटेंसिव सॉफ्टवेयर यूज़ करने की, फॉर एग्जांपल कोड इग्नाइटर या साइट कोर, जहाँ वो लोग लाखों रुपए देते हैं, हम वही काम उनको सस्ते में करके देते थे because WordPress is such a innovative tool and उसमें इतने सारे प्लगइन्स आप यूज़ करके उनको प्रोडक्ट बना के दे सकते हैं।
ज़बरदस्त। And it's it's so inspirational to have people like Salman as part of this segment, जिन्होंने ना सिर्फ पैसे बनाए, जिन्होंने ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी बदली, बट अपने साथ लोगों की भी ज़िंदगी बदली। वैसे तो मैं आपसे खान मीटर के बारे में डिटेल में बाद में पूछूँगा, बट क्या आप यहाँ पे बताना चाहेंगे हमारी एक ऑडियंस को कि खान मीटर जो कि आपका एक लेटेस्ट वेंचर है, ये क्या है?
खान मीटर असल में आ, मैंने ये रियलाइज़ किया कि हमारी जो आवाम है वो हुकूमत को वोट देती है, लेकिन वो देखती नहीं कि हुकूमत ने हमसे वादे कौन से किए थे। तो बस मैं एक इस तरह का टूल बनाना चाहता था जिस पे लोगों को पता लगे कि जो हुकूमत ने हमसे वादे किए हैं, मैनिफेस्टो में जो लिखे गए हैं, वो एक अच्छे से creative अंदाज में उनके सामने पेश किए जाएँ। आज तो आजकल हाँ सारी अवाम इंटरनेट पे ज़्यादा फोकस्ड है, टीवी से भी। तो मैंने इसलिए एक वेबसाइट बनाई खान मीटर नाम से, जिसमें मैंने सारे वादे लिखे और बड़े खूबसूरत तरीके से उसमें ट्रैक कर रहे हैं हर वादे को हम कि कौन कौन से वादे पूरे हो चुके हैं हुकूमत के, मतलब किस फील्ड में हुकूमत आगे काम कर चुकी है, ताकि लोग आ, उससे खुश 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 भी होते रहें कि काम हो रहा है and they can keep an eye कि कौन कौन से काम हो रहे हैं जहाँ शायद उनका इंटरेस्ट पहले नहीं था, तो दे कैन फाइंड आउट कि हमारी गवर्नमेंट किन चीज़ों पर फोकस कर रही है आजकल, जिसका शऊर बहुत सारे लोगों को नहीं होता। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक ऐसी वेबसाइट बनाना जहाँ वादों को डालना, फिर उसको ट्रैक करना और उस पर काउंटर भी लगाना डेज़ का, ये सुनकर लोग समझते होंगे कि बहुत सारी कोडिंग की ज़रूरत होगी, <laughs> लेकिन मैंने वेबसाइट खुद बनाई और मैंने WordPress पर बनाई, जो कि काफ़ी मशहूर हुई और मुझे उसकी वजह से काफ़ी शोहरत मिली, लोग काफ़ी पसंद आए वो आइडिया। मुझे काफ़ी हमारे हुकूमत के लोगों ने भी और अवाम ने भी सराहा कि उनको नहीं पता था कि वादे कौन से हैं, तो मैंने उनकी हेल्प की उनको उस वादों के बारे में बताने में।
ज़बरदस्त। सो जिस तरह के सलमान ने आपको बताया कि WordPress is a tool for everyone, ये एक ऐसा टूल है जो कि ना सिर्फ कोई बिजनेस वेबसाइट बनाने के लिए यूज़ हो सकता है, बट ये एक ऐसा टूल है जो कि ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी के लिए भी यूज़ हो सकता है। बट इसके साथ साथ हम और चीज़ों के भी बारे में बात करेंगे, लेकिन मैं सलमान से एक क्वेश्चन पूछने काफ़ी अरसे से चाहता हूँ, वो ये कि सलमान अपने डेली वर्क फ्लो में आप WordPress कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं? ज़रा आपने बताया आपको फोटोग्राफी का शौक़ था तो आप उधर मूव कर गए, मुझे पता है साथ साथ आपको फ़ोटोज़ लेने का, फ़ोटो शूट्स का बड़ा शौक़ है, और आपने बीच में एक दुबई में जाके एक वेबसाइट स्टार्ट की जिससे आपको इन्फ्लुएंसर आप वहाँ के बन गए and you used to be called for events, आपको इवेंट्स पे बुलाया जाता था। इसके बारे में ज़रा हमारी ऑडियंस को बताएँ कि इन्फ्लुएंसर marketing क्या होती है, WordPress को यूज़ करते हुए आप इन्फ्लुएंसर कैसे बन सकते हैं।
सो um, सबसे पहले मैं ज़रा वो चीज़ें बता दूं जो बहुत चमकती हैं प्रोफाइल पर। मुझे पोर्शा ने जर्मनी इनवाइट किया, जहाँ पे पोर्शा की गाड़ियाँ बनती हैं स्टुटगार्ट में। सो अब आप दोबारा रिलेट करें उस लड़के को जिसको इंग्लिश बोलना नहीं आता था। एंड मैं फिर पोर्शा के इनविटेशन पर गया, उनकी गाड़ी मैंने उनकी उसी सिटी की ज़मीन पे चलाई जहाँ वो बनती है। वो एक अलग फीलिंग थी। मुझे बहुत सारे fashion brands Milan fashion week पे, पेरिस फैशन वीक पे लेके गए हैं। मैं अभी चार पाँच दिन पहले लकॉस्ट के, लकॉस्ट एक ब्रांड है, उनकी घड़ी के लॉन्च इवेंट था, तो मुझे Pakistan से बिज़नेस क्लास में लेकर गए पेरिस। तो जब भी मुझसे कोई पूछता है कि ये कहाँ से आया, पहले तो मेरे पास जवाब एंटरप्रेन्योरियल का होता था, लेकिन अभी मुझे ख्याल है कि वो सब कुछ WordPress की वजह से था। वो जो वेबसाइट मैंने बनाई जिस पर मैं वो सारा कंटेंट लिखता हूँ उन कंपनीज़ के लिए, वो WordPress पे बेस्ड है। Salluhi dot com is on WordPress. उसके अलावा मैं एक e commerce वेंचर चलाता हूँ जहाँ हम लोग ज़रा यूनिक मॉडर्न अंदाज में पेशावरी खेड़ी को डिज़ाइन करके बेचते हैं, और वो e commerce वेबसाइट पे WordPress पे बेस्ड है। जब लोग e commerce का नाम सुनते हैं, लोगों के दिमाग में डिफरेंट थोड़े से कॉम्प्लेक्स सी एम एस सॉफ्टवेयर आते हैं, लेकिन वो WordPress पे आप कर सकते हैं। There a plugin for that called WooCommerce. उसके अलावा एक और वेबसाइट है मेरी एफिलिएट blogging के बारे में। तो एफिलिएट blogging में आपको बहुत सारे प्लगइन्स यूज़ करने पड़ते हैं एफिलिएट के लिए, और वो एफिलिएट प्लगइन्स भी अवेलेबल हैं WordPress पे। तो मेरा एफिलिएट ब्लॉग भी WordPress पे बेस्ड है। So anything that I do in my life, it has always been on WordPress. मैंने आज तक कोई कोडर हायर नहीं किया, और ना मैंने खुद कोडिंग सीखी है, ना मैं एक सी एस का स्टूडेंट हूँ। मैंने वो सब कुछ WordPress पे बनाया because it's very easy to use. आपको कोई कोडिंग लैंग्वेज सीखने की ज़रूरत नहीं है। Just need to be able to customize stuff, जिसके लिए आपको कंप्यूटर भी यूज़ करना आए तो आप वो कर सकते हैं। So everything that I have is based on WordPress. Influencer marketing जो सवाल था आपका, आ, उसमें यही है कि आप जो भी वेबसाइट बनाते हैं WordPress पे, आप एक इन्फ्लुएंसर इन्फ्लुएंसर बन सकते हैं। आपको सिर्फ WordPress की वेबसाइट बनानी है। जिस चीज़ के बारे में आपको शौक़ है, आपने उस चीज़ के बारे में कंटेंट डालना शुरू करना है। फॉर एग्जांपल, मुझे शौक़ था फैशन के बारे में, सो मैंने इस तरह के आर्टिकल्स बनाए कि कैसे आप कम से कम खर्च करके अच्छे से अच्छा दिख सकते हैं। Because majority of the time जब हम लोगों ने अच्छे कपड़े पहनने होते हैं या अच्छा दिखना होता है, हम जाके महंगी शॉपिंग कर लेते हैं। But that's not the case. आपको सिर्फ एक सेंस होनी चाहिए ड्रेसिंग की। सो मैंने उस बारे में लिखना शुरू किया। सो स्लोली स्लोली ब्रांड्स ने मुझे पहचाना कि ये बंदा फैशन के बारे में जानता है एंड इसकी फॉलोअर है, फॉलोइंग है जो आके इसके फैशन सेंस को अच्छा पसंद करती है, उसको पढ़ती है। देन इस तरह के फैशन ब्रांड्स आपके आपके साथ एफिलिएट होंगे और आपको वो पे करेंगे कि आप कंटेंट लिखें, वही कंटेंट जो आप नॉर्मली लिखते हैं सम हाउ उस फैशन ब्रांड को बीच में मेंशन करके। इन इसमें सिर्फ फैशन नहीं, आप इसमें कुकिंग की रेसिपीज़ भी लिख सकते हैं, आप इसमें मेकअप के बारे में tutorials डाल सकते हैं, वो आप ब्लॉग पे भी कर सकते हैं, वो आप यूट्यूब पे भी कर सकते हैं, लेकिन WordPress पर अपनी यूट्यूब की वीडियो एम्बेड भी कर सकते हैं because lot of people want to read. चूँकि गूगल पे सर्च इंजन पे वेबसाइट ज़्यादा टॉप पे आती हैं बनस्बत videos. So influencer marketing is totally a field जो आप WordPress पे आराम से परसू कर सकते हैं।
ज़बरदस्त। आप एक आंट्रप्रेन्योर हैं। आप आंट्रप्रेन्योर शायद थे नहीं, लेकिन आप आंट्रप्रेन्योर बन गए हालात की वजह से और अपनी स्किल्स की वजह से। सो ये जो हमने एक कॉन्सेप्ट क्रिएट किया हुआ है यहाँ पे, इसको हम कहते हैं three level digital empowerment concept, जिसमें या तो इंसान ये स्किल सीख के फ्रीलांसर बन सकता है, या स्मार्ट वर्कर बन सकता है, या ये एंटरप्रेन्योर बन सकता है। आप हमें बताएं उस ऑडियंस के लिए, उन लर्नर्स के लिए, उन व्यूअर्स के लिए जो आपको सुन रहे हैं, आपको देख रहे हैं और आपसे सीख रहे हैं कि एंटरप्रेन्योर बनने के लिए क्या-क्या स्किल्स हैं जो हमारे यंग लोगों को चाहिए और कौन-कौन सी वो स्किल्स सीख सकते हैं online.
मेरे ख्याल से एक एंटरप्रेन्योर बनने के लिए, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए टैलेंट होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन मेरे मुताबिक टैलेंट की डेफिनेशन ज़रा डिफरेंट है, आप यहाँ कंफ्यूज मत हों। टैलेंट की डेफिनेशन मेरे मुताबिक द कैपेसिटी टू एक्सपीरियंस है। आप एक्सपीरियंस करने की कैपेसिटी अपने अपने आप में लाएँ। हमारी ऑडियंस जो है, मैं उनको समझता हूँ वो डरते हैं कुछ भी नया एक्सपेरिमेंट करने से, कुछ भी नया एक्सपीरियंस करने से। वो जो डर है उनमें वो है अननोन का। हम जब भी अंधेरे में चल रहे होते हैं, हम अपने मोबाइल की लाइट ऑन करते हैं बिकॉज हमें नहीं पता कि रास्ते में पत्थर हैं या खाई है, क्योंकि अननोन है वो रास्ता। हम लाइट ऑन करके उस रास्ते को नोन करके चलते हैं। लेकिन लाइफ में हर जगह आपको लाइट नहीं मिलती, आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, आपको धक्के खाने पड़ेंगे और तब जाके आपको पता लगेगा कि अच्छा वो जो अननोन था वो नोन में कैसा है। एंड देन आपको अपनी एबिलिटीज़ का अंदाज़ा होगा, आपको सेल्फ अवेयरनेस आएगी, जो कि बहुत ज़रूरी है एक एंटरप्रेन्योर के लिए। तो मेरे मुताबिक आप एक्सपीरियंस करने की कैपेसिटी को बढ़ाएं, आप अपनी लाइफ के साथ एक्सपेरिमेंट्स करें। जो भी आपका ड्रीम है, जिस भी फील्ड में आप अपने आप को परसू करना चाहते हैं, आप उसको आराम से WordPress पे ला सकते हैं। Content marketing is the best way जो जिस तरीके से कंपनीज अपनी सर्विसेज बेचती हैं, हर कंपनी के सर्विसेज बेचने का एक तरीका कंटेंट marketing का होता है और वहाँ पे वो लोग WordPress को यूज़ करते हैं। सो आप जो भी चीज़ फील्ड फील्ड परसू करना चाहते हैं, आप उसके बारे में कंटेंट क्रिएट करना शुरू करें। Once you start writing about it, हमें डर ये है कि क्या पता मेरी रेसिपीज़ किसी को पसंद ना आ जाए। जब तक आप रेसिपीज़ बनाकर पब्लिश नहीं करेंगे और जब तक किसी का फीडबैक आपको नहीं मिलेगा, जो कि आपको डर है कि बुरा हो, तब तक आप कैसे अभी से एज्यूम कर रहे हैं कि वो बुरा है। So start experimenting with your life and then you might find out कि you are really good at what you think you are good at.
ज़बरदस्त। और आपने खान मीटर का तो हमें बता दिया, बट मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आपको खान मीटर का ख्याल या आइडिया कैसे आया? Because a lot of our learners here जो कि एक दूसरे से मिलते रहते हैं, सीखते रहते हैं, वो डरते हैं नए आइडियाज़ ट्राई करने के लिए। How do you get your ideas?
इसका बेसिक बहुत सिंपल आंसर है। मैं इसी Pakistan में रहता हूँ, मैं इसी दुनिया में रहता हूँ। जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत है उस चीज़ की सबको ज़रूरत है, और मुझे ऐसी चीज़ की ज़रूरत फ़ील हुई, मेरा दिल किया कि मैं जानूँ कि मेरे हुकूमत जो अभी आई है इनके कौन कौन, इनका प्लान क्या है कि किस किस टॉप सेगमेंट्स पे ये लोग काम करेंगे। जब मुझे ख्याल हुआ कि मुझे नहीं पता उन चीज़ों का, तो ये बहुत हाई चांसेस है कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता उन चीज़ों का। मैंने इसलिए कॉन्फिडेंटली वो टूल बनाया क्योंकि मुझे पता था कि मेरी तरह और भी ऑडियंस है जिनको उस, उस तरह के उन वादों का, उन सेगमेंट्स पे काम करने के प्लान का नहीं पता।
एंड इट वर्कड. उन लोगों को नहीं पता था। This is what you have to keep in mind. जब भी आपको किसी चीज़ में प्रॉब्लम आती है, आप ये जान लें कि Pakistan की 22 करोड़ आवाम में बहुत सारे लोगों को उसमें प्रॉब्लम आई है और आएगी, तो आप फ़ौरन से फ़ौरन उसका सोल्यूशन निकालें और उस पर आइडिया बनाकर अपना वेंचर, अपना प्रोडक्ट, अपनी वेबसाइट, अपनी कंपनी खड़ी कर लें, बिकॉज आपको उसमें प्रॉब्लम आई थी और प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को आएगी, and that is your idea which you can convert into your company using WordPress.
ज़बरदस्त Salman, I would like to kind of end this, but with your final suggestions and advice to those young people who are watching us and to those young people जो अपनी ज़िंदगी WordPress से चेंज करेंगे और एक दिन हमारे साथ यहाँ पे खड़े होंगे एज WordPress के super heroes, what is your advice for them?
I think there's only one specific simple sentence जिस पे आप सबको फोकस करना चाहिए. I think that's a problem of everyone. Get out of your comfort zone. That's not where you're gonna get success.
ज़बरदस्त, thank you Salman for joining us.
Most welcome.
And I think जो आपको हम यहाँ पे सुपर हीरो से मिलवा रहे हैं, they will change your life because they have changed their own life. इन्होंने अपनी ज़िंदगी नहीं बदली, अपने साथ साथ सारे लोगों की ज़िंदगी भी बदली है। Let's try to learn and let's try to grow together to make Pakistan number one in the global digital economy.